हेलो एवरीवन, नमस्ते फ्रेंड्स। तो आज मैं आप लोगों के पास लेके आई हूँ छोटी सी रेसिपी, वो भी सब्जी की। इस सब्जी को आप चावल के साथ खा सकते हैं, रोटी, पराठा या फिर पूड़ी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। बच्चे इसे खाने से थोड़ा सा डरते हैं, बट अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो सबको बड़े चाव से खाएंगे। तो आप इसका लुक देख सकते हैं। तो चलिए आज की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने ओल लिया हुआ है, जिसे jimikand कहते हैं या सूरन भी कहा जाता है। तो इसे हम पहले अच्छे से धो लेंगे क्योंकि इसमें मिट्टी रहती है, तो हम पहले इसे अच्छे से साफ़ कर लेंगे। तो हमने देखिए यहाँ पे अच्छे से साफ़ कर लिया है और ले लिया है। अब बस हम इसे कट कर लेंगे। कट करने के पहले आप थोड़ी सी सरसों हाथों में लगा लें, इससे क्या होगी, आपके हाथों में खुजली नहीं होगी। तो आप जिस आकार में चाहें उस आकार में आप इसे कट कर सकते हैं, या फिर उबालने के पहले आप इसका छिलका निकाल के भी इसे उबाल सकते हैं। बट मैं यहाँ पे छिलका समेत ही उबाल रही हूँ। उबालने के बाद मैं इसका छिलका निकाल लूँगी तो ये आसानी से निकल जाती है। यहाँ हमने कुकर में रख दिया है इसे। आप चाहे तो इसे छोटा पीस भी करके ले सकते हैं। छोटा पीस अगर आप लेंगे तो उसमें एक सीटी में जो है हमारी ये ओल जो है अच्छे से भफा जाएगी, तो हम उतार लेंगे। और यहाँ पे हम इसमें दो सीटी लगाने वाले हैं। तो अब इसमें हम अच्छे से ओल को डाल रहे हैं। इसमें थोड़ा सा नमक डाल दें और ज़्यादा आप अगर इसमें चाहते हैं तो एक नींबू का रस आप निचोड़ करके इसमें डाल दें। इससे क्या होगी, ओल में जितनी भी खुजलीपन है ना वो कम हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। या फिर अमरूद का पत्ता अगर आपके पास है तो वो आप इसमें डाल के और इसे उबाल सकते हैं। तो मैं इसमें ना अमरूद का पत्ता डाल रही हूँ ना नींबू का रस डाल रही हूँ। मैं इसी प्रकार से इसे उबाल लेती हूँ। तो यहाँ पे हमने गैस को ऑन कर दिया है और इस पर हमने कुकर को रख दिया है और इसमें दो सीटी लगा लेंगे। इधर जब तक हमारी ओल ठंडा होगी ना उबल करके, तब तक हम इधर मसाले की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ हमने खड़ा धनिया लिया है और काली मिर्च लिया हुआ है, खड़ा जीरा लिया है और लाल मिर्च लिया है, लहसुन की मैंने चार गांठें ली है और खटाई ली हूँ आम का अचार जो सभी के घर में अवेलेबल रहती है। तो आप आम के अचार के जगह नींबू भी ले सकते हैं। तो चलिए मैं सारे को पीस लेती हूँ। इसमें थोड़ा सा हम डाल देंगे अदरक का टुकड़ा। आप लाल मिर्च के जगह हरी मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं और मसाले के, कच्चे मसाले की जगह आप मसाले पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ हमारी जो ओल जो है उबल गई थी और इसका छिलका मेरी मम्मी निकाल रही थी। तो ये मेरी मम्मी ही बनाई थी सब्जी, जिसका मैंने वीडियो बनाया था। तो मेरी मम्मी के हाथों की बनी हुई सब्जी बहुत टेस्टी लगती है खाने में ओल की। तो यहाँ पे मेरी मम्मी छिलका जो है निकाल रही थी ओल का। मसाले को हमने पीस के रख लिया और यहाँ पे ओल का छिलका जो है आसानी से मम्मी निकाल दिए। कढ़ाई को हमने रखा गैस पे गर्म होने के लिए। कढ़ाई हमारी गर्म हो गई, इसमें डाल दिए हम सरसों ऑयल। तो आप जो भी कुकिंग ऑयल में खाना बनाते हैं ना, उसमें आप बना सकते हैं सब्ज़ी को। तो इसमें तेल हमें जो है थोड़ा सा ज़्यादा डालना है। जिस तरह से हम फ़िश को फ्राई करते हैं ना, उसी प्रकार से हम यहाँ पे ओल को भी काट करके फ्राई कर लेंगे पूरा कड़क टाइप का। तभी हमारी जो है ओल खाने में सब्ज़ी अच्छी लगेगी, मुँह में खाने के बाद खुजली बिल्कुल भी नहीं होगी। तो यहाँ पे देखिए हमने ओल को अच्छे से मेरी मम्मी कट कर रही है। आप चाहे इससे पतला भी कर सकते हैं, बट यहाँ पे मम्मी मेरी जो है थोड़ा सा ज़्यादा चौड़ा चौड़ा करके कट कर रही है पीस में। आप इससे पतला या आप इसे छोटा भी कर सकते हैं। देखिए इस प्रकार से। तो तेल देखिए हमारी गर्म हो गई है। अब हम ओल को डाल देंगे तेल में। तो देख सकते हैं आप हमारे जो जितना तेल था ना, जहाँ ओल को हम इसमें डाले हैं तो सारे जो डूब गए हैं, तो अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगी, तभी हमारी जो सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगी, जिसे बच्चे भी खा सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए इसको हम अच्छे से, और गैस का फ्लेम हमें तेज़ ही रखना है, क्योंकि तभी हमारी जो है ओल अच्छे से फ्राई हो जाएगी। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स आप, हमने इसे दोनों तरफ़ से सेक लिया है और अच्छे से देखिए एकदम रेड कलर में एकदम अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम इसे निकाल लेंगे। यहाँ पे हमने निकाल लिया, आप इसका देख सकते हैं फ्रेंड्स, बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई हो गई है। इसी प्रकार से हम सारे को फ्राई कर लेंगे जितना भी ओल है। तो हमारे घर तरफ झारखंड में से ओल कहते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सारे ओल जो है हमने फ्राई करके रख लिया है। यहाँ कढ़ाई में हमारे जो है तेल बच गया था, इसी में और हम तेल डाल देंगे सरसों ऑयल। इसे थोड़ा सा गर्म होने देंगे और इसमें हम डाल देंगे एक सूखी लाल मिर्च, कड़ा जीरा और दो तीन तेज़पत्ता। इसे हल्का सा पकने देते हैं। साथ ही में डाल देंगे प्याज। यहाँ पे हमने दो बड़े साइज में प्याज रखा हुआ था कट करके, उसको हमने डाल दिया। प्याज को हम लाल होने देंगे। उसके बाद मसाले को हम इसमें डाल देंगे जो हमने पीस करके रखा हुआ है। तो प्याज देखिए हमारे यहाँ लाल हो गई है। इसी में हम डाल देते हैं मसाला। तो हमने यहाँ पे कच्चा मसाला यूज किया, आप चाहें तो इसके जगह सूखा मसाला ले सकते हैं। लहसुन और लाल मिर्च या हरी मिर्च का पेस्ट ले लें और अदरक का, और साथ में इधर सूखा मसाला आप इसमें यूज कर सकते हैं। हल्दी पाउडर, नमक, जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर इसमें आप बना सकते हैं। हमने हल्दी डाल दिया है, इसे हमने मिला लिया। अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक।
अगर तीखा आप और खाना चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। स्वाद अनुसार हमने नमक इसमें डाल दिया। अब हम इसे अच्छे से मिला लेते हैं। तो देखिए मसाले जो हैं हमारे आधी पक गई है। तो इसमें अब हम डाल देंगे टमाटर। यहाँ पे हमने दो बड़े साइज़ में टमाटर कट करके रखा हुआ था, इसे हमने डाल दिया और साथ में इसे भून लेंगे अच्छे से। जब हमारे मसाले से तेल अलग होने लगे ना, तब हम ओल को जो छान करके रखे हुए हैं उसको डाल के इसमें भूज लेंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, मसाले हमारे तैयार हो गए थे। तो हमने यहाँ पे ओल को डाल दिया इसी में। अब हम इसे अच्छे से मसाले को मिला के सारे में और भून लेंगे। साथ में थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देते हैं। अभी हम अच्छे से इसमें मिला लेते हैं। अगर आप थोड़ा सा और खट्टा चाहते हैं तो नींबू का रस आप इस टाइम डाल सकते हैं इसमें। मैंने इसमें पहले ही अचार डाल दिया है। इससे क्या होगी, हमारे जब हम खाएंगे मुंह में ना तो खुजली नहीं होगी, तो ये सब्ज़ी खाने में बहुत अच्छी लगेगी। तो मैंने घर के मसाले से ही बनाया हुआ है, कोई एक्स्ट्रा मसाला ना गरम मसाला कोई भी यूज नहीं किया हुआ था। तो यहाँ पे देखिए लाल हो गई थी हमारी सब्ज़ी बुना के, आप देख सकते हैं। इसमें हमने पानी डाल दिया ग्रेवी के लिए। आप सूखा भी रखना चाहे तो वो भी रख सकते हैं। उसी टाइम खोल के थोड़ा सा रख लें। अभी इसका कलर कुछ दूसरे टाइप का लग रहा है, जब ये बन के तैयार हो जाएगी तो और भी ये टेस्ट लगेगी देखने में। तो चलिए इसे हम मिला लेते हैं अच्छे से। और इस टाइम आप थोड़ा सा नमक चेक कर लें, अगर नमक आपका कम है तो आप इसमें इस टाइम डाल सकते हैं। हमने ढक्कन लगा दिया, गैस का फ्लेम हमने तेज़ रखा है। तो देखिए हमारी सब्जी हो गई है। इसमें थोड़ा सा आप ग्रेवी के लिए पानी ज़्यादा रखें, इससे क्या होती है ना, बाद में ग्रेवी हमारी कम हो जाती है। तो यहाँ हमने एक बर्तन में निकाल लिया सब्जी को। इसमें हमने धनिया पत्ता थोड़ा सा गार्निश कर दिया। और अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, सब्जी का लुक कितनी टेस्टी लग रही है ना, लग रही है मटन की तरह देखने में। तो यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। तो चलिए आज की रेसिपी यहीं तक। I hope आप लोगों को मेरी ये छोटी छोटी रेसिपी पसंद आए। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। जो सब्सक्राइब कर चुके हैं प्लीज़ वो अपने फैमिली में, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और हमारे चैनल को प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। Thank you, bye bye, take care.